कि नमस्कार दोस्तों मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लाया हूँ ओनर 7x की अन्बोक्सिंग यह मुबाइल मैंने एक मार्च को खरीदा था आज तीन मार्च है जो आज मैं इसकी अन्बोक्सिंग करने वाला हूँ आपके सामने इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ओनर 7x में जो न्यू मुबाइल है उसमें ओरियो अपडेट आया है या नहीं फेस अनलव फीचर आया है नहीं चलो दोस्तों देखते हैं मैं आपके सामने उबन करता हूँ इस मुबाइल को मैंने अमेजन से खरीदा है 12,999 रुपय में ब्ल्यू कलर का मुबाइल है जो 4GB RAM 32GB internal storage के साथ आया हुआ जिदेगी आप देख सकते हैं यह बिल है इसकी प्राइज आप देख सकते हैं 12,999 आया हुआ इसको अलग रख देते हैं तो दोस्तों यह है हवावी का honor 7X ब्ल्यू कलर में मैंने मगाया है 4GB RAM 32GB internal storage जो आप देख सकते हैं अब मैं इसे open करता हूँ आपके सामने मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या-क्या open होगा क्या-क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा साब कुछ मैं आपको बता देता हूँ box को open करते हैं तो दोस्तों इसके साथ हमको मिलता है honor 7X की device mobile जो की बहुत शांदार premium लोग है आप देख सकते हैं dual camera setup है fingerprint sensor, mic जो मैं आपको पताऊंगा अभी इसको open करके मैं रख देता हूँ तब तक मैं आपको बताता हूँ इस box के अंदर और क्या-क्या आया हुआ है यह लेकिए दोस्तों यह है user manual ओनर 7X की तरफ से हमको इसमें मिलता है silicon cover जो की बहुत ही soft है यह ओनर की तरफ से बहुत ही अच्छा है हमको market से लेने के जरूत नहीं पड़ेगी silicon cover data cable और charger जो की है 2A आप देख सकते हैं 5V 2A fast charger नहीं है uponर 7X के बारे में एक बात बता दूं कि आप जब इसको अपडेट करेंगे तो इसके बाद यह जायरेसकोप सेंसर अपडेट देगा और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देगा फास्ट चार्जिंग कंपनी नहीं देती है लेकिन आप चार्ज करेंगे तो करीब दो गंटे या दो गंटे 15 मिंट के अंदर आपको फुल चार्ज जीरो से 100% तक आपका हो जाएगा यह मैंने मोबाइल ओपन कर लिया है आप देख सकते हैं इस मोबाइल को शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में आपको दे देता हूं इसमें यूनी मेटल बॉड़ी डिजाइन मिलेगा आपको बहुत ही प्रीमियम लोग है जो की इस रेंज में आपको किसी दूसरी कंपनी दूसरे इस रेंज में नहीं मिलने वाला है इतना स्लिम और जो मेटल यूनी बोड़ी आपको डिजाइन यहां मिलने वाला है और सबने वह आपको कहीं नहीं मिलेगा डूल केमरा सेट अप जो है वह इस रेंज में और कहीं नहीं मिलने वाला है इसमें शॉर्ट डिस्क्रिप्शन अगर मैं आपको दे दू तो इसमें 4GB RAM, 32GB internal storage, metal body, dual camera setup, 16 plus 2MP camera जो secondary camera है जो 2MP depth sensor camera है जो photo को blur or portrait remote के लिए यूज़ होता है फ्रेंड camera है इसका 8MP है जो की बहुत ही अच्छा selfie लेने के लिए यूज़ होता है इसमें LED flash नहीं है fingerprint sensor है जो की बहुत ज़्यादा fast है इससे ज़्यादा fast fingerprint sensor शायदी आपको किसी mobile में मिले है Honor का जो mobile है उसमें fingerprint sensor वागई बहुत ही fast आता है इसका जो glass है वो 2.5 curved glass है जो की बहुत ही unique देखने को लगता है इसकी screen बहुत ही bright है बहुत ही अच्छा screen है आज मैं आपके लिए लाया हूँ Honor 7X की unboxing यह mobile मैंने एक मार्च को खरीदा था तीन मार्च है जो आज मैं इसकी unboxing करने वारा हूँ आपके सामने इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Honor 7X में जो new mobile है उसमें Oreo update आया है या नहीं face unlock feature आया है नहीं चलो दोस्ति देखते हैं मैं आपके सामने आपके सामने आपको बताऊंगा कि Honor 7X में जो new mobile है उसमें Oreo update आया है या नहीं face unlock feature आया है नहीं चलो दोस्ति देखते हैं मैं आपके सामने open करता हूँ इस mobile को मैंने Amazon से खरीदा है 12,999 रूपय में blue color का mobile है जो 4G RAM 32G internal storage के साथ आया हुआ जिदे की आप देख सकते हैं यह bill है इसकी price आप देख सकते हैं 12,999 का आया हुआ है इसको अलग रख देते हैं तो दोस्तों यह है Huawei का Honor 7X blue color में मैंने मगाया है 4G RAM 32GB internal storage जो आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं तो दोस्तों हमें इसकी internal memory के बारे में और बता देता हूँ memory and storage में आप देख सकते हैं की firmware 9.63 आप देख सकते हैं 32GB में से फ्री मिलेगा 19.79GB बागी पूरा storage मोबाइल और एप में आ गया है हमारे पास अब लेवल बचेगा 19.73GB इसमें मैं आपको SIM के बारे में बता देता हूँ SIM injector जो हमको साथ में मिला हुआ है आप देख सकते हैं की इसमें hybrid SIM slot है means आप या तो दो SIM यूज़ कर सकते हैं या फिर एक SIM card और एक memory card यूज़ कर सकते हैं दो SIM और एक memory card हम तीनों एक साथ में यूज़ नहीं कर सकते हैं फ्रेंट camera जो है इसका 5MP camera है Full HD camera है camera quality बहुत अच्छी है जो कि मैं आपको बाद में compare करके दिखा दूँगा अभी आप देख सकते हैं Shutter speed भी काफी अच्छी है इसका camera के बारे में एक feature और है इसमें back camera जो की है portrait mode Portrait mode मतलब जो background blur हो जाता है वो feature हमको इसमें देखने को मिलता है Front camera as well as back camera दोनों ही camera में portrait mode देखने को मिलेगा हमको और भी कई feature है इसमें जो कि मैं आपको next video में बताऊंगा दोस्तों यह है Honor 7X की unboxing बाकि इसको review करने के बाद में आपको इसकी क्या खासियत है क्या खराबी है वो मैं आपको बात में बताऊंगा फिलाल के लिए इतना ही मेरा channel अगर अच्छा लगे तो please दोसो subscribe कीजिए पसंद आये तो like कीजिए share कीजिए धनेवाद